Chitranjan Chainpura की प्रस्तुति एक कविता कलम पर पाबंदी। कनफुसवा ओछी हरकत वालों की नीयत गंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। औरों का चित चैन छीन कर स्वयं की यह स्वच्छंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। कनफुसबा ओछी हरकत वालों की नीयत गंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। औरों का चित चैन छीन कर स्वयं की यह स्वच्छंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। साहित्यकारों को समय समय पर यह संकट झेलना पड़ता है। कुछ ओछी हरकत वाले कनफुसबा दरबारियों के कारण साहब बहुत चीजों पर रोक लगा दिया करते हैं। कुछ भी लिखना मना हुआ मैं मान गया, तुगलक का फरमान सभी अब जान गया। कविता लिखना मना हुआ मैं मान गया, तुगलक का फरमान सभी अब जान गया। अभिव्यक्ति पर रोक क्या अक्लमंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। अभिव्यक्ति पर रोक क्या अक्लमंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। अत्याचार की हर सीमा को फान गया, छिपे हुए जयचंदों को पहचान गया। अत्याचार की हर सीमा को फान गया, छिपे हुए जयचंदों को पहचान गया। होती ना बर्दाश्त हरकत गंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। होती ना बर्दाश्त हरकत गंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। तेरी चार दीवारी में अब नहीं लिखूंगा, कविता करते हुए कभी भी नहीं दिखूंगा। तेरी चार दीवारी में अब नहीं लिखूंगा, कलम चलाते हुए कभी भी नहीं दिखूंगा। यह तो बिना जरूरत की नसबंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। यह तो बिना जरूरत की नसबंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। खुला हुआ संसार नहीं है बाप का तेरा, तेरी चार दीवारी में नहीं लिखूंगा तो नहीं लिखूंगा। खुला हुआ संसार नहीं है बाप का तेरा, इसमें अगणित जीवों का है बना बसेरा। खुला हुआ संसार नहीं है बाप का तेरा, इसमें अगणित जीवों का है बना बसेरा। फिर भी इतनी सख्त क्यों घेरा बंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। फिर भी इतनी सख्त क्यों घेरा बंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। कामचोर जो कलम पकड़ते दिखे नहीं, है मलाल उनको कि कुछ भी लिखे नहीं। अपने तो कुछ करेंगे नहीं, दूसरों को करने नहीं देंगे। कामचोर जो कलम पकड़ते दिखे नहीं, है मलाल उनको कि कुछ भी लिखे नहीं। अपने नहीं लिखे तो दूसरों को नहीं लिखने देंगे, अपने कुछ नहीं किए तो दूसरों को कुछ नहीं करने देंगे। कामचोर जो कलम पकड़ते दिखे नहीं, है मलाल उनको कि कुछ भी लिखे नहीं। ये सरासरी गद्दारों की धुरफंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। ये सरासरी गद्दारों की धुरफंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। कनफुसबा ओछी हरकत वालों की नीयत गंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है। औरों का चित चैन छीन कर स्वयं की यह स्वच्छंदी है, कलम चलाने वालों पर अब साहब की पाबंदी है।